इसके साथ हैं लोकषबा का कि यहीं को परिस्तित्यों में उसको डिस्क्वालिफाइग किया जा सकता है और और article 103 जो है यह बात करता है कि disqualification से लेके जो decision है जो decisive authority है decision कौन ले सकता है किसके पास यह authority है कि इसको disqualify किया जा सके उसकी बात करता है इस पर हम चर्चा करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं देखें सबसे पहले तो article 102 की बात करते हैं तो इसमें यह बात किया गया है अब देखिए यहां पर एक और बात जो कि बहुत important आपको पताना चाहूंगा कि यह जो article 102 जो है यह part 5 of the union constitution में आता है that means कि यहां पर जो हम बात करें वो बात करें MP की है member of parliament की बात करें चाहे वो किसका हो चाहे वो लोकसभा का हो चाहे राज्यसभा का हो यह जितने भी provision लिखे हैं कि किस-किस criteria के अधार पे एक member of parliament को disqualify किया जा सकता है यह same criteria as it is आपको मिलेंगे 191 जो article आपका जो state वाला matter है न तो वहाँ पे यह same criteria आपको देहने को मिलेगा और उस case में किसको disqualify किया जाता है एक MLA को किया जाता है तो यह आपने याद रखना है यह same provision अगर MLA की बात है तो उसके लिए article 191 है लेकिन जब आप MP की बात करते हैं तो वहाँ भी हम बात करते है करेंगे लेकिन यहां पर आपको बताते चलू कि office of profit का मतलब यह है कि अगर एक MP वह MP है तब तक ठीक है लेकिन इसके इलावा अगर government of India क्या कर देती है उसको किसी NGO का चेयर्मन बना देती है और as a chairman of that NGO उसको कुछ salary we receive होती है या फिर पंजाम National Bank का उसको चेयर्मन बना दे देती है और MP के होते हुए उसको कुछ salary तो मिलती ही है जो कि एक MP को मिलनी चाहिए लेकिन इसके इलावा अगर कोई और पोस्ट उसको government provide कर देती है और वहां से भी इसको पैसा आता है तो उसको आप क्या कहोगे उसको आप office of profit कहोगे लेकिन office of profit जो है basically यह topic जो है सरफ यह दो चा लाइनों में सीमित नहीं रहती है इसको detail में बहुत ही बारीकी से study करने की अवशकता है तो इसको एक separate लक्चर में हम detail में discuss करेंगे लेकिन यहाँ पे for the timing 102 जो आर्टीकल है तो सबसे पहला यहाँ पे criteria क्या कहता है कि अगर किसी MP ने office of profit hold किया तो उसको disqualify किया जा सकता है अब second देखिए second आपक्या बात लिखा गया है second आपए criteria निधारिट कियागी कि अगर वह unsound mind काmond क aquest Mr. का है और उसको किसे declared किए है कि वह unsound mind का है उसको किसी competent कोटे अगर कोट ने इनिधारित कर दिया कोट ने एक कह दिया जो कोई opposition party का कोई बंदा है अगर वो चले जाता है प्रेसिडेंट के पास और यह कहता है कि यह वाला MP जो है फलानी पार्टी का यह अंसांड माइंड का हो गया है तो क्या इस बात को मैंदर नजर रखते हुए क्या प्रेसिडेंट इसको कर सकता है तो आपका जवाब होना चाहिए नहीं दूसी तरफ अगर हम बात करें तो क्या कोई भी होस्पिटल क्या कोई भी होस्पिटल आसा कोई सर्टिफिकेट इशू कर दे और कह दे कि यह इसका मांसी सतुलन ठीक नहीं तो क्या इस केस में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इसको डिस्क्वालिफाई कर सकता है इसकेस में आपको होगे कि इसकेस में भी इसको डिस्क्वालिफाई नहीं किया जाकता है डिस्क्वालिफाई तब किया जागा जब कोई कोट इंट्रिवेंशन करके अगर कोट यह कह दे कि यह अंसांड माइंड का है तब ही उसको डिस तब भी उसको डिस्वाने च्पालिफय क्या जा सकता है और यहां यह और तो इन्सोल्मेंट का मतलभ होता है 29 insolvency का मतलब होता है एक यह financial condition को बतलाता है ना यह सिरफ financial condition को बतलाता है कि एक ऐसा person जो कि इतने सारे उसने कर्ज ले लिये हैं और अब वो इस्तिती में है कि वो अपने कर्जे उतार नहीं सकता है उसके पास अब कुछ भी नहीं है कि वो उसको पे बैक कर सके है ना तो उस particular situation को उस condition को उस financial condition को आप क्या कहते हो insolvency या फिर insolvent की condition कहते हो है ना अब देखिए अब होता क्या है कि अब माली जी कोई भी कोई भी responsible authority है उसने क्या किया उसको मालुम चला कि इसने बहुत से लोगों से पैसा ले लिया है अब वो इस condition में नहीं है कि वो उनको पैसा पे back कर सके उसके पास कोई भी income का source नहीं आ रहा है तो इस particular case में basically होगा क्या कि जो भी यहां पे responsible authority है वो क्या करेगी यहां पर insolvency insolvency का process शुरू करेगी है ना तो वह insolvency का process basically क्या होगा कि पूरे इसके जितने भी इसके assets है उसको study किया जाएगा है ना सभी को study करने के बाद फिर यह फैसला लिया जाएगा कि जितने भी लोगों ने इसको पैसा दिया था उसको अगर यह चीजें बेच के अगर उसको पैसा दे दिया जाता है तो यह इसके जो कर्जे ते जिसने की इसको पैसा दिया था उन सभी में बाट दिया जाएगा उसके बाद क्या हुआ कि आपका जो यह MP था या फिर यहां पर कंसीडर कर लीजिए कोई भी एक इंडिविजवल था उसको फिर यह कंपिटेंट अथॉरिटी जो है ठीक है वह क्या कह देगी वह कह देगी कि यह अब डिस्चार्ज हो गया डिस्चार्ज इंसॉल्वेंट हो गया लेकिन हंडेड डी से पहले पहले जब अभी तक प्रसेस च चुकी होगी अब यहां पर दूसरा और क्राइटीरिया क्या लिखा गया है कि अगर वह इंडिया का सिटिजन नहीं है तो इसकेस में भी उसको डिस्क्वालिफाई किया जा सकता है देखिए एक परसन है कोई भी मालीजे वह पाकिस्तान ओरिजन का था उसने इलेक्शन अब जैसे ही वह एंपी बच जाता हमें मालूम चलता है कि वह इंडिया का सिटिजन नहीं है तो उसकेस में भी उसको डिस्क्वालिफाई किया जा सकता है और अगर एंपी बनने के बाद ही अगर मानेजे किसी दूसरी कंट्री की अगर वह सिटिजन शिप ले देता है तो इसकेस में भी उसको डिस्क्वालिफाई किया जा सकता है और कहीं से अगर हमें ऐसा मालूम चले कि वह एंपी बहुत ही लोयलिटी दिखा रहा है अपनी देश भक्ती किसी और दूसरे कंट्री के प्रती दिखा रहा है अब इंडिया का बेंगा सेटिजन आफ इंडिया अगर वह एंपी रहते हुए किसी दूसरे देश के प्रती निष्टा दिखाता है तो इस केस में भी इसको डिस्क्वालिफाई कर देना चाहिए अब यहां पर पाच्वी यहां पर कंडिशन क्या है कि कि पार्लेमेंट टाइम टू टाइम ऐसे लौ बना सकती है और यहां प अगर हम बात करें ओफिस-चाहर पॉपिट की तो वहां पर उफिस-वब प्राफिट की क्या हो सकता है कि गवर्मेंट क्या कर सकती है कि A B C D कुछ लिस्ट त्यार कर सकती हो वहाँ पर लिख से दिया कि इन-इन इन इंस्टिटुशन को आप office of profit के दाइरे से बहर रख सकते हो अगर उसका अगर चैर में मना दिया जाता है कि से MP को तो उसको बैसिकली ऑफिस जप्रोफिट का कोई भी यहां पर नागू नहीं होता है यहां पर कुछ दो एक्सेप्ष्टन रखी गई गया तो अभी तक हमने बात किया था आठिकल वन जीरो टू क्लाउस ऐन की बात कि थी अभी हमें क्लाउस दो की बात करते हैं अब क्लाउस दो के तहत बात यहां पर क्या गया गया यहां बात किया गया है 10th schedule का 10th schedule जिसको कि आप क्या कहते हो एंटी defection law भी कहते हो तो इसके तहत भी कुछ प्रावधान किए गया है जिसके तहत एक MP को यहां फिर मेले को क्या किया सकता है डिस्क्वालिफाई किया जा सकता है अब यह जो आपका इप पॉइंट है यह आपकी पार्लेमेंट जो है वो टाइम टू टाइम कुछ लॉट फ्रेम करके कुछ रूल संट रेगुलेशन बना सकते हैं जिसको मद्य नजय रखते हुए किसी भी MP को य यहां पर दिर्धारित किया गया है जिसको की मद्य नजय रखते हुए किसी भी MP को या फिर ML को यहां पर डिस्क्वालिफाई किया जा सकता है तो सबसे पहले अगर उसको दोशी पाया जाता है किसी भी इलेक्शन ओफेंस को लेके या फिर कोई भी करब्ट प्रक्टिस करते हुए अगर उसको गिल्टी पाया जाता है तो उसको डिस्क्वालिफाई किया जा सकता है अब पांस साल का तो उनका टर्म होता है दो से अधिक सालों के लेगर वो जेल में रहेगा तो उसका एंपी रहने का क्या फैदा है ना तो इसकेस में भी उसको डिस्क्वालिफाई किया जा सकता है अब यहां पर एक एक्सेप्शन भी है कि अगर किसी एंपी को का अंडर प्रिवेंटिव डिटेन्शन लॉग के तैत अगर उसको जेल में डाला जाताय तो उसकेस में यहां पर उसको डिस्क्वालिफाई नहीं किया जाएगा देखेढ़ इसका क्या मतलव होता है और के चuwगल होने पर्सेंट ने क्राइम अभी तक कमिट नहीं किया थो मिश्य वाले समय में क्राइम कर सकता ह्ता है और क्यूंकि फीचर कोई क्राइम कमिट कर सकता है तो उसको क्या-क्या पोलेisons ने उठाकर में डालधीए तो इस त्रीकी कि यहां पर एक और यहां पर क्राइटीरियल लिखा गया इस पर दी रेप्रेजेंटेशन पीपल एक 1951 कि अगर वह इलेक्शन कमिशन के पास जाके इलेक्शन का जितना भी पैसा था अगर वह सही समय तक उचित समय तक अगर वह अपनी इनफर्मेशन उसको नहीं देता है एक्शन कमिशन को तो इसकेस में भी क्या होगा उसको डिस्क्वालिफाई कर दिया जाएगा और इसके लावा ये भी देखा जाता है कोई अगर कोई कोई का ले रही है कर दिया जा सकता है इसके इलावा अगर हम बात करें तो अगर कोई MP कोई भी MP आप मालीजे कोई अगर उसको करप्ट प्रैक्टिस के लिए अगर उसको डिस्मिस किया गया था तो इसको भी अधार मानते हुआ उसको डिस्क्वालिफाई किया जा सकता ये भी आपने याद अखना है और इसके इलावा हम बात करें तो आप यह कहा सकते हो कि अगर वो लोगों के बीच में कीज़ेगा अगर उसको सजा मिली है किसलिए शसले़ गया विली है क्योंकि उसने अंतेच मईलिटी को सब्रेjust किया था ङोटा ढावरी प्रता को की पलक 1951 अब हम बात करेंगे आपका डिस्क्वालिफिकेशन ऑन दी ग्राउंड ओफ डिफेक्शन तो यह आप बेसिकली हम किसकी बात कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं आर्टिकल वन जीरो टू का जो क्लॉस सेकेंड उसकी बात कर रहे हैं तो यहां पर बेसिकली क्या लिखा तो देखेंगे डिफेक्शन डिफेक्शन का क्या मतलब होता है डिफेक्शन का मतलब होता है कि अपनी पार्टी को छोड़ के दूसरी पार्टी में जाके मिल जाना तो इसको क्या कहते हैं इसको अब डिफेक्शन कहते हूं तो अगर इस तरीकी का कोई किस आपको देशने क होती है जब किसी MP या फिर MLA को डिस्क्वालिफाई किया जा सकता है देखिए सबसे पहले तो अगर कोई भी MP या फिर MLA अपनी एक्षा अनुसार अगर अपनी मेंबर्शिप छोड़ देता है कि किसी भी प्लिटिकल प्लिटिकल पार्टी को दिये थे कि भी या अपने इस पर्टिकुलोर बंदे को वोड करना यही अपने क्या कि वोट यह बाइब टो कि यहां कि वोट यह कर लिए तो इस केसमे कि बीडिया au हो अब यहां पर कुछ एक्सेप्शन यह है कि अगर 15 दिन के भीतर भीतर अगर वह पुलिटिकल पार्टी इस कारे के लिए अगर उसको माफ कर देती है तब कोई भी यहां पर डिस्क्वालिफाई का चांस नहीं है अदर्वाइस इस दोनों क्रेटिरा को मंधन नजर रखता ह वह उसको डिस्क्वालिफाई किया जा सकता है अब यहां पर दो और बाते उभर के आती हैं जब आप एंटीडिफेक्शन लॉक की बात करते हो जैसे कि किसी इंडिपेंडेट के अगर हम बात करें इलक्शन उसने लड़ा था एक इंडिपेंडेट के रूप में वह उसने इलक्शन कंड्रस्ट किया था जैसे ने वह जीता है बाद में पुलिटल्सी को ज्वाइन कर लेता है जाके इसकेम ऐसको धब इसकों क्लिफाई किया जा सकता है एक नॉमिनेटि अगर मैंबर की बात करें तो उसके लिए क्या है कि जैसे उसको नॉमिनेट किया गया है तो अगर नॉमिनेट करने के बाद अगर वो छे महीने के भीतर भीतर अगर किसी प्लिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लेता है फिर तो कोई बात नहीं है उसको डिस्क्वालिफाई नहीं किया जागा लेकिन basic overview था यह काफी आपके लिए information यहीं से भी मिल जाएगी लेकिन इसको अलग से हम discuss करेंगे अब हम देखते हैं कि अभी हम disqualification disqualification की बात करें तो आखिरकार इसका निर्धारन कौन करेगा इसका निर्धारन कौन करेगा कि किसी MP को MLA को यहाँ पर disqualify करना है देखिए आपका article 103 जो है यह basically बात करता है कि decision कौन लेगा यह responsibility किसकी है कि disqualify किया जाना है किसी MP को या फिर MLA को तो आपका article 103 जो है यह basically power किसको provide करता है यह power provide करता है आपके president को कि article 102 का clause 1 जो है इसके जितने भी यहाँ पर provision आते हैं तो उससे related अगर किसी MP को disqualify करना हो तो यह power किसके पास है यह power है president के पास में लेकिन लेकिन यहाँ पर एक और बात आपको याद रखने चाहिए कि final decision लेने से पहले को उसको disqualify करना है या फिर नहीं करना है president को किसका opinion लेना होता है यहाँ पर election commission का यहाँ पर opinion लेना होता है आपने याद रखना है अब देखिए यहाँ पर बहुत important बात है जो कि आपको बताना बहुत अवश्यक है वो यह है कि जो आपका article 102 subclose 2 जो है वहाँ पर क्या लिख्या है वहाँ पर entity faction की बात की है तो entity faction law के तहट अगर disqualification की बात आती है तो वह फैसला कौल लेगा वह फैसला आपका लेगा प्रिजाइडिंग ऑफिसर इनकेस अगर आप बात कर रहे हो राज्यसभा की तो वह decision कौल लेगा एंटिडिफेक्शन लॉग किता है तो वह लेगा आपका chairman लेकिन अगर बात राज्यसभा लोक्सभा में माफ की जगा चल रही है तो वहाँ पर speaker इस पर decision लेगा कि डिस्ट क्वालिफाइड करना है कि नहीं करना बहुत ही important है अगर क्लोस रहाँ की बात करते हो तो वह power किसके पास है वह power है आपके प्रेसिडेंट के पास लेकिन अगर आप बात करें एंटिडिफेक्शन लॉग की तो वह पावर किसके पास है प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास है वो डिपेंड करता है कि केस राज्यसभा का है कि लोकसभा का आपने यादखना है अब यहाँ पे एक और बात आप नोटिस क अगिसक्रस की है ना एंटिफेक्शन लॉग को छोड़ के अगर बात की जाए तो जो भी टिसीजन से अवो कॉल लेगा वो आपका लेगा यास्ग गवर्नर लेगा अब यहां पर इक और बात है जो कि आपको मालूम हुनुए वह यहाँ कि क्या इसके अगेंस जॉडिक्श चाहे वो मामला आपका anti-defection law का हो चाहे इससे पहले अगर प्रेसिडेंट की अगर हम बात करें तो अगर प्रेसिडेंट भी डिस्क्वालिफे करता है तो उस आपको अपको अच्छा लगा होगा तो थैंक यू वाचिं थैंक यू फो वाचिंग जैहिन कीप लर्निंग कीप ग्रोइग